Hello S G T students तो बेटा आज जो है वो हम ई वी एस में रीड करने वाले हैं हमारा चैप्टर 17 Fuels. Fuels का मतलब होता है कि ईंधन, ठीक है, कि हम जो है वो इसके अंदर जो हमारे फ्यूल के रूप में जो यूज़ होते हैं, जैसे कि पेट्रोल हो गया, डीजल है, केरोसिन या गैसेस हैं, कोयल है, तो उनके बारे में जो है वो रीड आउट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि आपने जो है वो मैं इसमें सिर्फ मेन मेन पॉइंट जो है वो डिस्प्लेन करूँगा, एक बाकी जो है वो आपने इसको अच्छे से जो है वो खुद रीड आउट करना है। जैसे देखिए कि most vehicles we see on the road as a fuel to run. Fuel is a material that provides energy on running which makes vehicles run. ठीक है, तो देखिए कि क्या है कि हम जो है वो बहुत सारे साधन या व्हीकल्स जो है वो देखते हैं रोड के ऊपर चलते हुए। वो कैसे चलते हैं? फ्यूल की मदद से चलते हैं। क्यों? क्योंकि फ्यूल जब उनमें जलता है तो व्हीकल्स क्या करता है, रन करता है। ठीक है, तो Fuels बनता कैसे है कि fuel such as a coal, petroleum and natural gas are obtained from the deposit of plants and animals that got buried million of year ago. कि हमारा जैसे कोयल है, पेट्रोलियम है या कोई नेचुरल गैसेज हैं जो हम निकालते हैं, वो कैसे बनती हैं कि आज से हज़ारों लाखों साल पहले जो है वो मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले जो है वो धरती के नीचे दब गए थे और उनके दबने के बाद जो है वो उनका जो फॉसिल्स हैं उनसे जो है वो फ्यूल बनाए। They are called fossil fuel. इसी को हम क्या कहते हैं, फॉसिल फ्यूल कहते हैं, जिसमें सबसे पहले हमारा कोयल, कि कोयल जो है वो क्या है हमारा एक यूज़फुल जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला नेचुरल जो है वो फ्यूल है। इसके अलावा ये नेचुरल रिसोर्सेज में सबसे वैल्यूएबल है। फिर क्या है कि ये बनता कैसे है कि जो हमारे प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं वो आज से लाखों साल पहले धरती के अंदर जो है वो दब गए थे, उनसे जो है वो ये बनता है। कैसे कि जब नीचे दब गए तो धरती के नीचे हमने पढ़ा हुआ है कि वहाँ पे क्या है, हीट और प्रेशर बहुत ज़्यादा है, तो उसके कारण जो है वो उनकी बॉडीज़ जो है प्लांट्स एनिमल्स की वो कोयल में चेंज हो गई थी, जिससे क्या है कि कोयल जो है वो बनता है। अब इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है कि कोयल्स का यूज़ जो है वो हम स्टीम इंजन्स चलाने के लिए करते थे, लेकिन आज के टाइम में जो है वो हम इसका यूज़ कुकिंग के लिए करते हैं या इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए या फैक्ट्रीज़ के अंदर इंजन वगैरह चलाने के लिए जो है वो इसका यूज़ जो है वो हम करते हैं। नेक्स्ट है हमारा पेट्रोलियम, कि पेट्रोलियम या क्रूड ऑयल जो होता है उसको रिफाइनरी में जो है वो हम रिफाइन करते हैं। ठीक है, तो रिफाइन करने पे जो है उसमें से पेट्रोल, डीजल, केरोसिन और भी कई जो है वो प्रोडक्ट जो है वो हमारे निकलते हैं।
जिसमें क्या है कि पेट्रोल को जो है वो हम पेट्रोल डिपो से जो है वो भेज देते हैं, फैक्ट्री से, रिफाइनरी से, उसके बाद जो है उसे पेट्रोल पंप पे जो है वो भेज दिया जाता है। और आज हमें पता ही है कि जो है वो हम ट्रांसपोर्ट के अंदर सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम का यूज़ जो है वो करते हैं, मोटरसाइकिल्स, कार, स्कूटर, बाइक, ठीक है, बस। और इसके अलावा जो है वो हमारे एरोप्लेन वगैरह में भी जो है वो पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट हों उनका यूज़ जो है वो होता है। इसके बाद है डीजल और केरोसिन, कि डीजल जो है वो हमारा चीफ फ्यूल है, यानी कि चीफ फ्यूल क्यों है, क्योंकि इसको क्या है कि पेट्रोलियम की तरह जो है वो हमें ज़्यादा रिफाइन करने की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए ये चीफ फ्यूल है। इसीलिए इसका यूज जो है वो हम हैवी व्हीकल्स जो होते हैं, हमारे बड़े व्हीकल जैसे बस, ट्रक, इनमें जो है वो डीजल का यूज जो है वो हम करते हैं। इसके अलावा जो है वो इसका यूज जो है वो हम जो वाटर लिफ्टिंग पंप होते हैं जिनसे पानी निकाला जाता है उनको चलाने के लिए या जनरेटर वगैरह चलाने के लिए जो है वो इसका यूज़ करते हैं। और केरोसिन का जो यूज़ है वो क्या कहाँ है कि केरोसिन का यूज़ हम जो है वो गैस जो हमारे स्टोव वगैरह आते हैं केरोसिन के, उनसे खाना बनाने के लिए जो है वो करते हैं। इसके बाद आता है हमारा नेचुरल गैस, कि नेचुरल गैस क्या होती है। Natural gas is used in a vehicles in the form of compressed natural gas. जो नेचुरल गैस होती है वो व्हीकल्स के अंदर जो है वो सीएनजी की फॉर्म में होती है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के रूप में, ठीक है। It is a clean and known as the green fuel, कि इसको जो है वो हम ग्रीन फ्यूल के रूप में जो है वो जानते हैं, क्योंकि इसके जलने पे जो है वो वातावरण को जो है हमारे इन्वायरमेंट को जो है वो बहुत बहुत कम नुकसान होता है, यानी कि ये पूरी तरह से जो है वो इको फ्रेंडली होती है। इसी प्रकार से देखिए कि natural gas are originate from hydrocarbon is trapped in the pore space in the mountains. The heavier hydrocarbon of propane and butane gases are extracted in a liquid form. Dry gas is available to use as the fuel contain both the ethane and methane gases. कि देखिए जो नेचुरल गैस है वो हमारी कहाँ से आती है कि माउंटेन्स के अंदर जो हमारे बड़े-बड़े स्पेस रह जाते हैं या नीचे की तरफ जो है वो कुछ स्पेस बन जाते हैं माउंटेन्स में, तो वहाँ पे जो है वो इस तरह की लिक्विड गैस जो है वो बननी शुरू हो जाती है, जिसको फिर हम क्या करते हैं ड्राई फॉर्म में जो है वो यूज़ करते हैं इथेन और मीथेन गैसेस के रूप में। इसी प्रकार से एक और नेचुरल गैस है जिसका यूज़ जो है वो हम लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी, जिसका यूज़ जो है वो हम घर पे खाना वगैरह बनाने के लिए करते हैं, यानी कि जो हमारे गैस सिलेंडर्स आते हैं उनमें कौन सी गैस होती है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस या लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो है वो होती है।
नेक्स्ट जो आते हैं हमारे वो हैं नॉन रिन्यूएबल और रिन्यूएबल सोर्स ऑफ़ एनर्जी। तो इसको सिर्फ़ इतना समझ लीजिए कि नॉन रिन्यूएबल कौन से होते हैं और रिन्यूएबल कौन से होते हैं। कि नॉन रिन्यूएबल सोर्स कौन से है? The source of energy that are exhausted and do not renewable quickly are known as non renewable source of energy. Example हो गए कोयल और पेट्रोलियम, कि वो सोर्स जिनका यूज़ जो है वो एक बार किया जाता है और उसके बाद जो है वो उनको दोबारा बनने के लिए या उस सोर्स को दोबारा यूज़ करने के लिए जो है वो लाखों साल जो है वो लग जाते हैं। जैसे कि हमारा कोयला है, पेट्रोलियम है, यानी कि कोयले को अगर हमने एक बार जला दिया तो उस कोयले को हम दोबारा जो है वो नहीं जला सकते। क्यों? क्योंकि उसकी राख बन जाएगी। पेट्रोल इसी प्रकार से जो है वो एक बार जो है वो जल गया तो उसके बाद जो है वो हमें दोबारा से पेट्रोल जो है वो लाना पड़ता है, ना कि हम उसी का यूज़ कर सकते हैं। तो ये होते हैं हमारे नॉन रिलेबल सोर्सेज। रिन्यूएबल जो होंगे या अल्टरनेटिव सोर्स होंगे वो कौन से हो जाएँगे कि जिनका यूज़ जो है वो हम बार बार कर सकते हैं। इसमें कौन से होंगे? तो इसमें कौन से हमारे कि जैसे कि वाइंड एनर्जी होगी, इलेक्ट्रिसिटी है, सोलर एनर्जी होगी या बायोगैस जो है वो हमारे ऐसे Fuels हैं, यानी कि ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनको हम क्या है बार बार जो है वो यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो सोलर एनर्जी यानी कि सनलाइट से जो है वो एनर्जी पैदा करना हमारा, ठीक है, ये सारे क्या है हमारे रिन्यूएबल या अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जीज हैं। इसके बाद है electricity is use to run the electric vehicles, Indian railway and metro trains network use electricity as a fuel. कि इलेक्ट्रिसिटी को जो है वो हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जैसे कि इंडियन रेलवे है या मेट्रो ट्रेन्स वगैरह है वो यूज़ करते हैं एज अ फ्यूल के रूप में, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को वो यूज़ करते हैं। इसके बाद देखिए कि biogas is use as a transportation fuel in many countries, it is made from animal and plant matters. तो देखिए बहुत से ऐसे देश हैं जिन्होंने क्या किया है कि अब बायोगैस जो है वो बनाना और उसको यूज़ करना शुरू कर दिया है। ये किससे बनती है? जो हमारे एनिमल और प्लांट के मैटर्स यानी कि जो अवशेष होते हैं उनसे बनती है। क्यों? क्योंकि आज के टाइम में जो है वो हमारा Fuels जो है वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो चुका है, यानी कि इनकी डिमांड जो है वो ज़्यादा बढ़ गई है, उसके कारण जो है वो इनके प्राइस भी बढ़ गए हैं। तो इससे क्या है कि हमें जो है वो इसके अल्टरनेट सोर्स ढूँढने पड़ेंगे। तो अल्टरनेट सोर्स में जो है वो बायोगैस इसका एक अच्छा जो है वो सोर्स हो सकता है। इसके बाद है need to use fossil fuels carefully, कि हमें जो है वो फॉसिल Fuels को जो है वो केयरफुली यूज़ करने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि जैसे कि हमारा कोयल पेट्रोलियम वगैरह है तो वो लाखों सालों में जो है वो बनते हैं, लेकिन जो है वो हम इनको जिस हिसाब से यूज़ कर रहे हैं, यानी कि इनका जो रेट यूज़ करने की रेट है उस हिसाब से ये जो है वो हमारे बन नहीं रहे हैं। तो इसीलिए क्या है कि हमें जो है वो इनके अल्टरनेट सोर्स ढूँढने होंगे। इसके अलावा क्या है कि we should keep in mind that fossil fuels cause pollution on being burnt that Ultimately result in global warming. इसके अलावा जब ये जलते हैं, हमारे कोई भी पेट्रोल है, कोयल है, इनको जब हम जलाते हैं तो उससे क्या है कि धुआँ वगैरह निकलता है, कई हार्मफुल गैसेस निकलती हैं जो कि हमारी ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनती हैं। उसके बाद है सेव फ्यूल, कि हमें जो है वो इसकी बचत करनी चाहिए फ्यूल्स की। कैसे कर सकते हैं कि जैसे फर्स्ट है हमारा कि switch we should switch off lights, fans etcetera in a room when there is no one present, कि जब कोई जो है वो रूम के अंदर नहीं है तो वहाँ पे जो लाइट वगैरह है, फैंस वगैरह चल रहा है या जल रहा है तो उसको हम बंद कर दें। We should walk or use a bicycle for a short distance, it keeps us healthy and fit. इसके अलावा छोट कम दूरी के पे जाने के लिए, यानी कि एक किलोमीटर दो किलोमीटर वगैरह जाने के लिए जो है वो हम या तो पैदल चले जाएं या बाइसिकल का यूज़ करें बजाय कि बाइक के। We should use public transport like buses, autos, metros instead of our private transport like scooter, motorcycle and cars. कि इससे क्या, यानी कि हम अपना साधन यूज़ करने के बजाय जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस के लिए भी जो है वो पब्लिक व्हीकल जैसे हमारी बसेज हैं, ट्रेन्स हैं, मेट्रोज हैं, इनका जो है वो ज़्यादा यूज़ करें। We should switch off vehicles engine when standing for a long period at red lights. कि इसके अलावा अगर रेड लाइट पे हमें ज़्यादा देर तक रुकना है या किसी और के पास भी जो है वो हमें ज़्यादा देर तक रुकना है तो हम अपनी गाड़ी का इंजन जो है वो बंद कर दें। We should maintain our vehicles properly. इसके अलावा हम जो है वो टाइम टू टाइम अपने व्हीकल्स की सर्विस करवाते रहें। We should use eco friendly fuels. इसके अलावा जो है वो जितना हो सके हम इको फ्रेंडली यानी कि जिससे इन्वायरमेंट को कम से कम नुकसान हो ऐसे फ्यूल्स का जो है वो यूज़ करें। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था आपका आज का चैप्टर। इसको अच्छे से रीड आउट जो है वो कीजिएगा। Thank you.